स्वच्छ दिग्रस, सुंदर दिग्रस का नारा बुलंद करने वाली दिग्रस नगर पालिका की कथनी और करने में कितना बड़ा अंतर है, इसका अंदाजा पालिका इमारत के खस्ताहाल पाइपों को देखकर लगाया जा सकता है। पालिका के विभिन्न कार्यालयों के शौचालयों और प्रसाधन गृहों के पाइपों में न सिर्फ लीकेज है, बल्कि इन पाइपों से गंदे पानी के रिसाव से इमारत के पिछले वाला हिस्सा बदबू और गंदगी की चपेट में आने से यहाँ के नागरिक त्रस्त हो चुके हैं। पेश दिग्रस संवाददाता जुबेर खान की यह खास रिपोर्ट।
दिए तले अंधेरा वाली कहावत नगर पालिका प्रशासन पर सटीक रूप से चरितार्थ हो रही है। दिग्रस शहर की साफ सफाई और रखरखाव का दम भरने वाली नगर पालिका खुद गंदगी और दुरावस्था की शिकार हो चुकी है। नगर पालिका की इमारत का पिछला हिस्सा स्वच्छता को लेकर पालिका की गंभीरता और अंदरूनी कार्य प्रणाली की उदासीनता की पोल खोल रहा है। नगर पालिका के विभिन्न कार्यालयों के प्रसाधन गृहों के गंदे पानी के पाइपों की खस्ता हालत परिसर वासियों के लिए जी का जंजाल बन गई है। कई पाइपों में लीकेज है, वहीं कई पाइप टूटे फूटे नजर आते हैं। नगर पालिका के पिछले वाले हिस्से में लगे इन पाइपों से गंदे मंदे पानी का रिसाव से पालिका के पिछले रहने वाले नागरिकों और राहगीरों का स्वास्थ्य खतरे में पड़ गया है। पालिका के बेसमेंट में बना मूत्री घर और शौचालय की दुरावस्था पालिका की सफाई कर्मचारियों की काम चोरी का भंडाफोड़ कर रहा है। इन शौचालय और मूत्री घरों को देखकर लगता है यहाँ एक अरसे से साफ सफाई नहीं की गई है। चौंकाने वाली बात यह भी है कि इस इमारत के जिस ब्लॉक में जहां मुख्याधिकारी कार्यालय है, उसकी सैनिटरी पाइपलाइन में भी लीकेज है, जो बाहर से देखने पर इमारत के जर्जर हो चुके पाइपों की दुरावस्था को उजागर कर रहा है। इन पाइपों में लीकेज से गंदा पानी यहां के दुकानों में और इमारत के पिछले रास्ते पर गिरने से दुकानदारों में और नागरिकों में रोष व्याप्त है। इन लोगों ने कई बार इस समस्या से पालिका प्रशासन को अवगत कराया, लेकिन इसकी किसी ने कोई सुध नहीं ली। हालांकि अब माधुरी मडावी मैडम के रूप में एक नए मुख्याधिकारी के आगमन से इन कामों के निपटारे की लोगों में उम्मीद बंधी है। देखना होगा कि क्या पालिका की नई प्रशासक मुख्याधिकारी साहिबा इस समस्या का निराकरण करने में तत्परता दिखाती है या फिर यह समस्या पहले की तरह ही दिए तले अंधेरा वाली कहावत की तर्ज पर अधर में ही लटक कर रह जाती है। INBCN NEWS के लिए दिग्रस से जुबैर खान की रिपोर्ट।